Hello friends, welcome to Mechnotech YouTube channel. आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन का पांचवा लेक्चर। ओके, सो आगे वाले जो चार लेक्चर थे उसमें मैंने आपको बताया था कि जो प्लेन है वो ऑन द एचपी रहता है। फ्रेंड्स, ये वीडियो में ये नया है कि अब जो हम प्लेन लेने वाले हैं वो ऑन द वीपी रहेगा। ठीक है, सो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, ये थोड़ा नया है आगे वाले चार वीडियो में से। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। A pentagon of 40 mm side, मतलब कि यहाँ पे पेंटागोन जो है उसकी साइड जो है वो 40 mm दी हुई है, यानी कि ये पेंटागोन है उसकी साइड जो है 40 mm है सभी side. Okay, resting on one of its corner, जैसे कि मैंने आपको आगे बताया था कि वो कहाँ से रेस्ट कर रहा है, one of its corner. Okay, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जब भी हम उसको इंक्लाइंड विथ वीपी करेंगे तब उसका कॉर्नर जो है वो ऑन द वीपी रहना चाहिए, वो मैं आपको बताता हूँ। Now resting on one of its corner on the VP, मतलब कि ये जो पेंटागोन है वो ऑन द वीपी है। ठीक है, यहाँ पे ये पेंटागोन है वो इस तरह से ऑन द वीपी है, वो ऑन द एचपी नहीं है। बस यही है ये वीडियो में नया। ठीक है, the edge of opposite to that corner makes an angle 30 degree, मतलब कि यहाँ पे ये कॉर्नर की जो अपोजिट एज है, यहाँ पे ये एज आपको दिख रही है, वो क्या कर रही है, 30 डिग्री टू द एचपी, मतलब थीटा जो है यहाँ पे दिया हुआ है 30 डिग्री। ओके, थीटा दिया हुआ है। Now the surface of pentagon inclined at 45 to the VP, यानी कि 5 इंक्लाइंड विथ वीपी यहाँ पे दिया हुआ है 45। ओके, सो ये दोनों चीज़ यहाँ पे दी हुई है। अब स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स कि जैसे मैंने आपको बताया कि ये पेंटागोन जो है वो ऑन द वीपी रहने वाला है, और यहाँ पे जैसे लिखा है कि it is one of its corner is on the VP, मतलब कि ये जब भी इंक्लाइंड विथ वीपी होगा, अब यहाँ पे इंक्लाइंड विथ वीपी हो रहा है, आप देख सकते हो ये इंक्लाइंड विथ वीपी होगा। ठीक है, okay, so inclined with VP होगा तब उसका एक कॉर्नर जो है वो ऑन द वीपी पे होना चाहिए। ठीक है, इसीलिए ये जो उसका फ्रंट व्यू होगा उसमें पेंटागोन जो है पूरा दिखने वाला है, और टॉप व्यू में आप देख सकते हो फ्रेंड्स क्या होगा, लाइन आने वाली है। ठीक है, सो यहाँ पे मैं फ्रंट व्यू ड्रॉ कर रहा हूँ। सो पेंटागोन जो है उसका फ्रंट व्यू अगर मैं यहाँ पे लूँ तो कुछ इस तरह से होगा। ओके, ये पेंटागोन बन गया है। ठीक है, और ये उसका फ्रंट व्यू है फ्रेंड्स, ये टॉप व्यू नहीं है, ध्यान रखना, ये फ्रंट व्यू है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पेंटागोन जो रहता है वो प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन हमेशा फ़र्स्ट एंगल में हम कंसीडर करते हैं। सो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं A B C D and E. Okay, so ये फ्रंट व्यू है। अब इसका टॉप व्यू कैसे आएगा फ्रेंड्स, तो टॉप व्यू आपको बता दूं, यहाँ पे हम प्रोजेक्शन लाइन लेंगे नीचे, ठीक है, ये और ये सेम लाइन में आएगा, देन यहाँ पे नीचे प्रोजेक्शन लाइन लेंगे तो उसका जो टॉप व्यू होगा वो कुछ इस तरह से होगा।
ठीक है। तो ये उसका टॉप व्यू हुआ, ठीक है। तो on the HP and on the VP में ये डिफरेंस है। तो यहाँ पे ये जो है वो सब डैश में आएगा, A dash, B dash, C dash, D dash and E dash. और यहाँ पे जो है टॉप व्यू जो है वो आएगा ए, यहाँ पे होगा बी एंड ई, यहाँ पे होगा सी एंड डी, ठीक है। सो ये हुआ फ्रंट व्यू और ये हुआ टॉप व्यू। अब मेन चीज ये है फ्रेंड्स कि जब भी ऑन द वीपी हो, मैं यहाँ पे जो लिख रहा हूँ वो ध्यान से देखना, जब भी ऑन द वीपी हो तब पहले हमें क्या ड्रॉ करना है, इंक्लाइंड विथ वीपी, ठीक है। और उसके बाद सेकंड नंबर में जो आएगा वो होगा इंक्लाइंड विथ एचपी, ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ही ध्यान रखना है। और आगे वाले जो चार वीडियो में हमने लिखा है वो क्या लिखा है फ्रेंड्स, ऑन द एचपी जब होगा, सपोज पेंटागोन है या हेक्सागोन है जो भी है, ऑन द एचपी रहेगा तब पहले हम क्या करते थे, इंक्लाइंड विथ एचपी पहले ड्रॉ करते थे, okay, inclined with HP draw करते थे पहले, और उसके बाद इंक्लाइंड विथ वीपी ड्रॉ करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे सीक्वेंस बदल जाएगा, जब ऑन द वीपी होगा तो पहले ये आएगा उसके बाद ये आएगा, और जब ऑन द एचपी होगा तब पहले इंक्लाइंड विथ एचपी आएगा उसके बाद इंक्लाइंड विथ वीपी आएगा। ये थोड़ा चेंज है यहाँ पे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सो अब हम क्या करेंगे, इंक्लाइंड विथ वीपी, यहाँ पे कितना है इंक्लाइंड विथ वीपी, 45 डिग्री, यानी कि हम एक पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया और यहाँ पे इंक्लाइंड विथ वीपी जो है वो 45 डिग्री दिया हुआ है, 5, ओके। सो यहाँ पे मैं 45 डिग्री पे एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे 45 डिग्री में, ठीक है, यहाँ पे ये 45 डिग्री में हमने लाइन ड्रॉ कर दी। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, 45 डिग्री में ये जो लाइन है वो कितनी होनी चाहिए, ये जो लाइन है वो कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पे ए, फिर यहाँ पे लास्ट में जो आएगा वो होगा सी डी, मतलब कि ये जितनी लाइन है वो लाइन यहाँ पे रहनी चाहिए। मतलब मैं यहाँ पे ग्रीन लाइन से दिखा रहा हूँ, तो ये जो लाइन है वो लाइन यहाँ पे होनी चाहिए ए, देन यहाँ पे सेंटर में होगा बी, सॉरी सेंटर में नहीं होगा यहाँ पे, सॉरी थोड़ा ऊपर की साइड होगा, okay, B and E, okay, ये थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा, थोड़ा ऊपर की साइड होगा, और उसके बाद आएगा सी एंड डी। फिर हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ से प्रोजेक्शन लाइन ऊपर लेनी है, यहाँ से भी प्रोजेक्शन लाइन ऊपर लेनी है, और यहाँ से भी प्रोजेक्शन लाइन को हमें ऊपर लेना है, और यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे, यहाँ से भी हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल, ओके, हॉरिजॉन्टल। तो अब हमें यहाँ पे जो पॉइंट्स मिलने वाले हैं वो कुछ इस तरह से मिलने वाले हैं। तो ए पॉइंट यहाँ पे है, then B and E point यहाँ पे है, then C and D point यहाँ पे है, ठीक है। अब मैं ज्वाइंट कर देता हूँ इसको इस तरह से, मैंने क्या किया, इसको ज्वाइंट कर दिया। तो ये जो हमारा फ्रंट व्यू हमें मिला वो सेकंड पोजीशन में आफ्टर इंक्लिनेशन विथ वीपी, ये हमारा फ्रंट व्यू है, A dash, B dash, C dash, D dash and E dash. जो ये जो आपको मिलेगा फ्रंट व्यू वो इससे अलग होगा फ्रेंड्स। ये पेंटागोन जो है वो ये पेंटागोन से डायमेंशन में थोड़ा डिफरेंस होगा, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या किया है, उसको 45 डिग्री इंक्लाइंड विथ वीपी करके उसको ड्रॉ किया है। सबसे पहले हमने ये ड्रॉ किया, ये जो है वो नॉर्मल पोजीशन है। उसके बाद यहाँ पे इंक्लाइंड विथ वीपी 45 डिग्री किया, फिर हमने front view and top view दोनों ड्रॉ किया। पहले टॉप व्यू ड्रॉ किया, उसके बाद फ्रंट व्यू ड्रॉ किया। इस तरह से ये अभी पोजीशन इस तरह से है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने ये ड्रॉ किया, उसके बाद हमने ये ड्रॉ किया, ओके। अब थर्ड पोजीशन की बारी आती है। तो थर्ड पोजीशन में क्या है, इंक्लाइंड विथ एचपी। लेकिन इंक्लाइंड विथ एचपी हमें क्या इंक्लाइंड विथ एचपी करना है, तो यहाँ पे दिया हुआ है द एज ऑफ अपोजिट, मतलब edge opposite to that corner, मतलब यहाँ ने यहाँ पे अपोजिट टू दैट कॉर्नर यानी कि सी डी, यहाँ पे जो सी डी है वो उससे हमें इंक्लाइन करना है कितना, 30 डिग्री, ठीक है। सो यहाँ पे मैं 30 डिग्री की 30 डिग्री का एंगल से एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पे, ओके, 30 डिग्री एंगल ले लिया यहाँ पे। अब ये जो सी डी है वो मुझे यहाँ पे अप्लाई करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, कोई भी एक जगह मैं सी डी अप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पे। तो समझ लो कि यहाँ पे मैंने सी और D, C dash and D dash जो डिस्टेंस है ये वो मैंने यहाँ पे रख दिए। अब, अब मुझे क्या करना है, तो ये जो सेंटर से ए डैश का डिस्टेंस है वो मुझे यहाँ पे लेना है, सेंटर से ए डैश का डिस्टेंस, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ए डैश मिल जाएगा, ठीक है। ए डैश कैसे मिला मुझे, ये थोड़ा लाइट पड़ रहा है मुझे, ओके। सो यहाँ पे सेंटर से ए डैश का डिस्टेंस मैंने ले लिया यहाँ से, ठीक है। सी डैश और डी डैश के सेंटर से ए डैश का डिस्टेंस लिया मैंने, सिंपल। ये पेंटागोन मुझे अब यहाँ पे ड्रॉ करना है, तो वो मुझे कैसे ड्रॉ करना है। अब सी डैश से बी डैश का डिस्टेंस लूंगा और यहाँ पे सी डैश पे रख के यहाँ पे आर्क लूंगा, ठीक है। क्या किया मैंने, सी डैश से बी डैश का डिस्टेंस और यहाँ पे सी डैश से आर्क, फिर वैसे ही डी डैश से ई डैश का डिस्टेंस और यहाँ पे आर्क, ठीक है। अब ए डैश से बी डैश का डिस्टेंस एंड ए डैश से यहाँ पे आर्क, वैसे ही ए डैश और ई डैश का डिस्टेंस जो कि सेम होगा और आर्क। तो यहाँ पे जो मुझे पेंटागोन मिलेगा फ्रेंड्स इस तरह से, ये जो पेंटागन मिलेगा मुझे, ये बिल्कुल यही पेंटागन होगा। आपको थोड़ा अलग दिख रहा है, मैंने डायमेंशन वाइज नहीं लिया है तो, लेकिन आप डायमेंशन वाइज लोगे तो ये और ये दोनों सेम दिखना चाहिए। ओके, सो यहाँ पे आएगा B dash, C dash, D dash and E dash. ठीक है, तो हमने क्या किया, यही पेंटागन जो है वो हमने यहाँ पे ले लिया। ओके, अब मुझे क्या करना है, प्रोजेक्शन लेना है। यहाँ पे प्रोजेक्शन ले लिया, यहाँ पे, यहाँ से भी प्रोजेक्शन ले लिया। ओके, इस तरह से सभी लाइन से मैंने क्या किया है, प्रोजेक्शन लाइंस ले ली है। ठीक है, अब यहाँ पे ए जो है वो ऊपर से ए आ रहा है, यानी कि मेरा ए पॉइंट मुझे यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, अब बी पॉइंट कहाँ पे मिलेगा, तो यहाँ से बी आ रहा है और यहाँ से भी मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ले लूँगा, सॉरी यहाँ से नहीं, ओके, तो यहाँ से भी मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन ले लिया है। तो यहाँ पे बी डैश मुझे कहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे, सॉरी बी डैश नहीं बी, तो ए मुझे यहाँ पे मिलेगा, बी यहाँ पे मिलेगा, सी कहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर से सी डैश की लाइन आ रही है और यहाँ से भी सी आ रहा है, सो यहाँ पे सी। देन डी कहाँ पे मिलेगा, ये रहा डी, ओके, देन ये रहा ई, ओके। सो इस तरह से A B C D E तो पूरा मुझे मिल गया यहाँ पे, और मैं सबको ज्वाइंट कर देता हूँ A B C D E and then A. तो ये जो हमें मिला फ्रेंड्स, ये जो हमें मिला वो क्या मिला, top view after inclined with H P, यानी कि यहाँ पे इंक्लाइंड विथ एच पी यहाँ पे है और इंक्लाइंड विथ वी पी यहाँ पे है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये पूरा ऑब्जेक्ट जो है ये ड्रॉ होगा। मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि ये जो पोजीशन है वो इनिशियल पोजीशन है जब पेंटागन ऑन द वीपी होगा, मतलब इस तरह से। ओके, तो इस तरह से है तो उसका front view and top view. उसके बाद ये जो पोजीशन आई उसमें हमने पहले ये ड्रॉ किया, उसके बाद ये ड्रॉ किया, तो वो कैसी पोजीशन थी, जैसे कि ये पेंटागन जो है वो इस तरह से हुआ 45 डिग्री, उसकी, उसके बाद उसका टॉप व्यू और फ्रंट व्यू। अब ये जो पोजीशन है वो कैसे हुई, तो इस तरह से हमने इंक्लाइन करके रखा था वीपी में। अब इसको ये जो लाइन है वो हमें इस तरह से चाहिए, यानी कि ये जो एज है, ठीक है, ओके, अगर आप समझ पाओ तो ये जो एज है ये आ रही है एज यहाँ से, तो ये, ये जो एंगल आपको मिलेगा इंक्लाइंड विथ वीपी का, तो ये एंगल जो है वो 30 डिग्री हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, ये एंगल हमने 30 डिग्री लिया, तो इस तरह से इसको 30 डिग्री करके फिर हमने उसका front view and top view draw किया। ठीक है, तो जैसे मैंने आपको बताया था, फिर से बता दूं, जब भी इंक्लाइंड विथ एचपी होगा तो पहले आपको ड्रॉ करना है उसका फ्रंट व्यू यहाँ पे, उसके बाद आएगा यहाँ पे टॉप व्यू। ठीक है, सो, अ, इस तरह से ये पूरा ऑब्जेक्ट कंप्लीट होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अगर कुछ समझ में नहीं आता तो कमेंट में मुझे बताइए, मैं आपको 100% आंसर दूंगा। ठीक है, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।